नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों और DEPENDENTS के लिए नवंबर महीने का इंपॉर्टेंट welfare अपडेट और जॉब अपडेट्स आ गया है। इसमें हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले welfare अपडेट्स। तो welfare अपडेट में DGR RESETTLEMENT COURSES जो कि IT से रिलेटेड हैं, जो भी पूर्व सैनिक हैं या जो भी सैनिक रिटायर होने वाले हैं उनके लिए ज़रूरी है। DGR से रिलेटेड जो RESETTLEMENT COURSES होता है उसके लिए मैंने एक इलाबोरेट वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप वो नहीं देख पाए हैं तो आप उसको देख सकते हैं, अगर आप RESETTLEMENT COURSES करने के लिए सोच रहे हैं तो। वीडियो खत्म होगा तो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख भी जाएगा, वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे दूंगा। अभी आते हैं मेन पॉइंट पे। तो ये है IT से रिलेटेड अगर कोई जो भी पूर्व सैनिक या रिटायरिंग soldiers ये कोर्स करना चाहते हैं offered by NIELIT, तो कौन-कौन से कोर्सेज हैं उसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये स्किल डेवलपमेंट है और स्किल डेवलपमेंट आज के डेट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जॉब RESETTLEMENT के लिए हो या आप दोबारा से कोई बिजनेस करना चाह रहे हैं तो। तो अभी हम N I E, NIELIT के वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे ये जो कोर्सेज ऑफर हो रहा है पूर्व सैनिकों के लिए वो कौन-कौन सा है वो देख लें। सबसे पहला है सर्टिफाइड मल्टीमीडिया कोर्स। ये सब IT से रिलेटेड है। इसके लिए योग्यता चाहिए मिनिमम 10+2 अगर आपके पास है, कोई भी स्ट्रीम से हो, साइंस हो, आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, आप इसको कर सकते हैं। ये 3 महीने का होता है। बाकी आप इसमें क्या-क्या सिखाया जाएगा यहाँ पे आप स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं, जिसमें कि website development, fundamental three D animation techniques, video editing, special effects वगैरह आपको सिखाया जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट कोर्स है वो है ओ लेवल का सर्टिफिकेट। ये इंपॉर्टेंट है, इसमें 10+2 एलिजिबिलिटी चाहिए। उसके बाद इसमें क्या-क्या आप सीखेंगे, इसमें internet of things, Python programming, web designing and publishing, IT tools and networking, network basics आपको इसमें सिखाया जाएगा। उसके अलावा और जो तीसरा जो कोर्स है वो है CHMT, computer hardware maintenance technician. ये ओ लेवल का सर्टिफिकेट इसमें आपको मिलेगा। इसमें भी 10+2 चाहिए और ये 600 घंटे का ड्यूरेशन इसमें रहता है। बाकी आप इसमें क्या-क्या सीखेंगे, कंप्यूटर हार्डवेयर, पेरिफेरल्स, बाकी एक्सेट्रा आप यहाँ पे सीख सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो ये NIELIT के माध्यम से जो कोर्सेस कराए जाते हैं, national institute of electronics and information technology के माध्यम से जो भी पूर्व सैनिक या रिटायरिंग soldiers को कंप्यूटर कोर्सेस कराए जाते हैं, IT courses, उसका एक ब्रीफ डिस्कशन था। ये 3 कोर्सेस बेसिकली कराए जाते हैं। तो आप इसको आप देख लें, मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप इसको, आप रिटायर होने वाले हैं फिर भी आपको IT से रिलेटेड कोर्स करना है तो आप एक बार जानें इसके बारे में, क्या है ये कोर्स, इसका आप, आपके आपके, आप, मतलब आपका इंटरेस्ट है कि नहीं इसमें, वो चीज़ आप देख लें तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। आईटी का डिमांड हमेशा रहता है और रहेगा, तो ये आप इसके बारे में सोच सकते हैं। अब चलिए हम ना स्विच करते हैं अपने VACANCY में और चलते हैं VACANCY की ओर। गवर्नमेंट जॉब से स्टार्ट करेंगे। Uttarakhand public service police constable recruitment 2024। तो उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के लिए सूचना आ गया है। अब इसमें ऑनलाइन आवेदन होगा 8 नवंबर 2024 से। तो ये नवंबर, नवंबर का महीना, ये नवंबर का पार्ट वन वीडियो है और इसका लास्ट डेट रहने वाला है 29 नवंबर 2024। एग्जाम डेट भी पहले से क्लियर है, जो कि टेंटेटिव है, हो सकता है चेंज भी हो जाए, बट ये एग्जाम डेट जो शेड्यूल है वो है 15 जून 2025। टाइम मिल जाएगा आपको तैयारी करने का। बारहवीं पास जो भी पूर्व सैनिक हैं इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। मिनिमम इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए। पे स्केल क्या रहेगा, लेवल थ्री का रहेगा, जो कि इसका आप लेवल देख सकते हैं, सैलरी लेवल, ये इसका सैलरी रहने वाला है। टोटल VACANCY 2000 की है और एक सर्विसमैन के लिए यहाँ पे 100 VACANCY है, रिजर्व्ड है एक सर्विसमैन के लिए। तो उत्तराखंड में से भी काफ़ी दिन से शिकायतें आ रही थी कि हमारे लिए कोई गवर्नमेंट जॉब, जॉब मिल नहीं पा रहा है। तो ये एक फ़ायदा, जितने भी आते हैं गवर्नमेंट JOBS, चाहे किसी भी स्टेट का हो, मैं उसको ज़रूर कवर करता हूँ। अगर आप रेगुलर चैनल फॉलो करते हैं तो आप इसको देख सकते हैं। तो ये यहाँ पे है। अब इसका सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं क्या है। अब इसमें सबसे पहले होगा रिटन एग्जाम आपका, उसके बाद होगा फिजिकल टेस्ट, जिसमें कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और स्टैंडर्ड टेस्ट इसमें होते हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो ये चार फेज में सिलेक्शन प्रोसेस होगा। नेक्स्ट जो VACANCY है वो कॉन्ट्रैक्चुअल VACANCY है। तो national health mission Uttar Pradesh से आया है। 7400 contractual position of community health officer का VACANCY आया हुआ है, सी एच ओ। अब इसमें जो कि integrated course through computer based test के माध्यम से इसका सिलेक्शन होगा। इसका एडवर्टीजमेंट नंबर आपके रेफरेंस के लिए दिया हुआ है, ये एडवर्टीजमेंट नंबर आप रेफरेंस के लिए देख चेक कर सकते हैं। अब इसके ऑनलाइन एप्लीकेशंस 28 अक्टूबर 2024 से स्टार्ट है और 17 नवंबर 2024 इसका लास्ट डेट है ऑनलाइन का। एक सर्विसमैन के लिए इसमें 370 VACANCY है। इसके लिए योग्यता चाहिए बीएससी नर्सिंग। बाकी योग्यताएं के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप चेक कर लें। नोटिफिकेशन को एक बार थोरोली, थोरोली उसको पढ़ लें क्या है, उसके बाद ही अप्लाई करें। अब सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा इसमें, फेज़ वन में होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद फेज़ टू में होगा शॉर्ट लिस्टिंग, जिसमें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस होगा, जिसको डी वी बी बोलते हैं। तो एक ऑनलाइन एग्जाम होगा, नॉर्मल सा प्रोसेस है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन।
अब इसमें कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है पूर्व सैनिकों के लिए। अच्छा, इसमें सैलरी क्या मिलेगा? सैलरी मिलेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है। और एक फ़ायदा और है, ये आप अपने डिस्ट्रिक्ट वाइज इसको प्रेफरेंस देंगे। टोटल जो सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो इस सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स में से आपको प्रेफरेंस देना है, पूरे पचहत्तर के पचहत्तर में आपको प्रेफरेंस देना है किसमें आप रहना चाह रहे हैं। तो ये आप अपने डिस्ट्रिक्ट में ही रह के आपको ये जॉब करने का मौका मिलेगा। तो ये एक अच्छा ऑफर है पूर्व सैनिकों के लिए, अपने डिस्ट्रिक्ट में जॉब करना चाह रहे हैं अगर उनके पास बीएससी नर्सिंग है तो। नेक्स्ट ये गवर्नमेंट VACANCY है, India seeds N S N S C L recruitment 2024। इसमें मल्टीपल पोस्ट है, तो इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। टोटल 188 VACANCY है, पैन इंडिया पूर्व सैनिक अप्लाई कर पाएंगे इसमें। एक सर्विसमैन के लिए 13 VACANCY ही है, लेकिन बढ़िया VACANCY है। इसका लास्ट डेट है 30 नवंबर 2024। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम इसका कब होगा? सीबीटी 22 दिसंबर 2024। टेंटेटिव है, चेंज भी हो सकता है, बट ये अभी पहले से शेड्यूल्ड है। अब इसमें देखिए कौन कौन सा VACANCY है। ट्रेनी एग्रीकल्चर 4 VACANCY है, BSc agriculture with 60% marks, इसके लिए क्या क्वालि-, क्या चीज़ क्वालिफिकेशन चाहिए वो भी आप इसमें देख सकते हैं। इसके अलावा ट्रेनी टेक्नीशियन 3 VACANCY है। आप इसमें देख सकते हैं टेक्नीशियंस जितने भी हमारे पूर्व सैनिक हैं वो मैकेनिक से हो, इलेक्ट्रीशियन हो, है ना, तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। वेल्डर हो तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 3 VACANCY है इसमें। एक सर्विसमैन की VACANCY बोल रहा हूँ मैं ये। उसके बाद नेक्स्ट है ट्रेनी मार्केटिंग, इसमें 2 VACANCY है, बीएससी एग्रीकल्चर है तो। उसके बाद ट्रेनी एचआर, जिन जो भी पूर्व सैनिक के पास ग्रेजुएट डिग्री है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तो वो इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और जिनको टाइपिंग आती है ये अप्लाई कर पाएंगे। अच्छा पोस्ट है ये वाला एचआर का, ट्रेनी एचआर। तो इसमें आप भर्ती होते हैं तो आपको ट्रेनिंग भी मिलेगा, उसके बाद आप परमानेंट इसमें हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है स्टेनोग्राफर, इसमें एक VACANCY है स्टेनोग्राफर के लिए। आप टेन प्लस टू हैं और आपको स्टेनोग्राफी का नॉलेज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। बाकी योग्यताएं क्या है आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब ये हमारा गवर्नमेंट JOBS यहाँ पर समाप्त हो गया। अब हम डायरेक्ट VACANCY में आते हैं। दिल्ली फार्म हाउस में गनमैन की आवश्यकता है। यहाँ पे 34,000 सैलरी है और 3600 पीएफ मिलेगा, यानी आप दोनों को मिला दें तो आपको अराउंड 37,000 के आसपास ये सैलरी आपको मिलेगा इंक्लूडिंग पीएफ। एकोमोडेशन यहाँ मिल रहा है, खाने का आप, आप खुद से बना के आराम से इसको खा सकते हैं, या अगर लोकल हैं तो लोकल आप यहाँ पे डेली अप डाउन करके आप इसको कर सकते हैं। अब यहाँ एक चीज़ और है, ये ईयरली इंक्रीमेंट 10% का मिलेगा, यानी हर साल आपका 3400 रुपया इंक्रीमेंट मिलेगा इसमें। तो ये एक भी फ़ायदा है यहाँ पे, इसमें इस जगह पे नौकरी करने का। और साल में तीस दिन का छुट्टी मिलेगा आपको, ये भी है। ये लोकेशन कौन सा है? दिल्ली, छतरपुर सा, सानिधाम मंदिर, ये लोकेशन है। वैसे आप कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है, उनसे इंक्वायरी कर सकते हैं, लोकेशन वाइज बाकी सब चीज़ पूछ सकते हैं। बट ये जिनके पास गन है और दिल्ली आसपास के लोकेशन के हैं या पैन इंडिया कहीं के भी हैं, ये कहीं के भी रखें क्योंकि एकोमोडेशन यहाँ पे दे रहे हैं, उनके लिए अच्छा है क्योंकि इंक्रीमेंट हर साल का है, तीस साल छुट्टी, तीस दिन का छुट्टी भी दे रहे हैं, तो ये ठीक ठाक है। उसके बाद नेक्स्ट VACANCY पीएसओ का है गया बिहार के लिए। अब ये सैलरी कितना दे रहे हैं? फोर्टी फाइव थाउजेंड। अब इन इसमें एक शर्त है, क्या है वो है पीएसओ वही मतलब आ, इनको चाहिए जो उनको ड्राइविंग आती हो, वो भी ऑटोमेटिक गाड़ी का। तो जो भी पूर्व सैनिक ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने जानते हो, जिनके पास हथियार हो, राइफल हो, मॉडिफाइड राइफल, तो उसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। रहना खाना फ्री है इसमें और फोर्टी फाइव थाउजेंड दे भी रहे हैं, तो ठीक है सैलरी। ये आप ये कॉन्टैक्ट डिटेल इंक्वायरी कर सकते हैं इनसे। नेक्स्ट है दो JCO चाहिए for ASO, assistant security officer के लिए, सूरत गुजरात लोकेशन के लिए। अब सैलरी कितना ये ऑफर कर रहे हैं ये देखिए, थर्टी थाउजेंड प्लस पीएफ जमा होगा छत्तीस सौ। ये छब्बीस दिनों की ड्यूटी रहेगी। इसमें और क्या है, ये रहने के लिए अकोमोडेशन वन बी एच के दे रहे हैं, जिसमें कि आप फैमिली भी लेके रह सकते हैं। खाना भी आपको फ्री मिलेगा, फूड फ्री, बाइक भी मिलेगा चलाने के लिए। अब ये ड्यूटी आवर दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ दिया हुआ है, जो भी JCO साहब यहाँ जाना चाह रहे हैं तो ये कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ है, उनसे बात कर सकते हैं। बेशक ये थोड़ा दूर है और पैन इंडिया JCO यहाँ पे जा सकते हैं कहीं से भी। उसके बाद नेक्स्ट है गनमैन चाहिए पंद्रह, और ये लोकेशन है कश्मीर का, सोनामार्ग लोकेशन के लिए चाहिए fifteen gunman. Qualification matric pass चाहिए, ऑनलाइन गन लाइसेंस उनके पास होना चाहिए। यहाँ रहने के लिए एकोमोडेशन मिल रहा है, एकोमोडेशन फ्री है। सैलरी क्या मिल रहा है? थर्टी थाउजेंड। तो लोकेशन के हिसाब से सैलरी मेरे को थोड़ा कम लग रहा है, और थोड़ा होना चाहिए था। अब इंक्वायरी नंबर ये दिया हुआ है, तो ये इंक्वायरी से बात कर सकते हैं, ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जो भी पूर्व सैनिक हैं इस लोकेशन के या कश्मीर लोकेशन के कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है NCO और JCO के लिए जॉब अपॉर्चुनिटी है। ये आया है good day DEFENCE school, new SAINIK school, Hanumangarh location, ये जो कि अप्रूव्ड है मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE के द्वारा। और इसमें कौन-कौन से पोस्ट हैं वो देखें। JCO NCO के लिए है ये। पोस्टल वार्डन दो VACANCY है। अब ये क्या उनका रोल रहेगा ये देख सकते हैं, यहाँ <clears throat> उनका रोल रहेगा। बाकी क्वालिटी मैनेजर चाहिए कैडेट्स मेस के लिए एक VACANCY, यानी टोटल तीन VACANCY है इस इंस्टीट्यूट में। अब उनका क्वालिटी मैनेजर का क्या रोल रहेगा, क्या उनका काम रहेगा, यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर।
अब यहाँ पे सैलरी उन्होंने बताया नहीं है, अट्रैक्टिव सैलरी रहेगा, सैलरी इनका ठीक ठाक रहता है। फ्री एकोमोडेशन दे रहे हैं, मील फैसिलिटीज़ है, leave and holidays as per school policies. अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो आप ये एलिजिबिलिटी इनसे बात कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल ये दिया हुआ है, ये इनका इंक्वायरी नंबर है, इस पर आप रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं। इनसे डॉक्यूमेंट से अगर कॉल नहीं उठा पा रहे हैं तो आप इनको व्हाट्सएप पे आप इंक्वायरी कर सकते हैं। ये JCO NCO के लिए है। उसके बाद नेक्स्ट है 20 गनमैन चाहिए कांडला पोर्ट गुजरात के लिए। हमें सैलरी क्या दे रहे हैं, थर्टी थाउजेंड और पी एफ छत्तीस सौ प्लस ई एस I. तो ये है, रहना खाना फ्री दे रहे हैं और कांडला पोर्ट गुजरात का ये लोकेशन है। इंक्वायरी नंबर यहाँ दिया हुआ है, दो नंबर हैं, यहाँ से बात कर सकते हैं पूर्व सैनिक जो भी गनमैन है। अब हम लोग आते हैं DEPENDENTS के लिए कुछ VACANCY को देख लेते हैं। अब DEPENDENTS के लिए जो VACANCY है उसमें है सबसे पहले ये प्लेसमेंट ड्राइव लग रहा है बेगूसराय बिहार में, कहाँ, टेघरा ब्लॉक, टेघरा ब्लॉक बेगूसराय बिहार। ये 4 नवंबर 2024 को लग रहा है। Organised by career centre Begusarai Bihar. इसका वेन्यू देख लें, ये इसका वेन्यू है Teghra block campus, pin code दिया हुआ है बेगूसराय। इसका टाइमिंग क्या रहेगा, साढ़े दस बजे से साढ़े चार, सुबह मॉर्निंग में साढ़े चार, दस से साढ़े चार शाम को। अब इसमें प्लेसमेंट ड्राइव होगा टेंथ जो भी कैंडिडेट हैं, ये सिविलियन कैंडिडेट्स के लिए बोल रहा हूँ, एक सर्विसमैन इसमें ना जाएं, ये केवल DEPENDENTS के लिए सूटेबल रह पाएगा। ये tenth and above pass candidates के लिए है। और इसमें कौन-कौन से पोस्ट है, सिक्योरिटी से रिलेटेड ये इसमें VACANCY आएगा, security supervisor, security guard, customer care executive and other computer operator के VACANCY इसमें आएंगे। और मोर देन इसमें 200 से ज़्यादा VACANCY एक्सपेक्ट की जा रहे हैं। और इसमें एज का रेंज भी है 19 से 40 साल, इसलिए बता रहा हूँ एक सर्विसमैन इसमें ना जाएं या CAPF veteran इसमें ना जाएं, केवल ये DEPENDENTS के लिए है, सिविल कैंडिडेट्स के लिए है, 19 से 40 साल के उम्र के लिए। नेक्स्ट है block wise placement camp for SIS security Kondagaon at Chhattisgarh Bastar from 4 November 2024 to 11 November 2024। ये ऑर्गेनाइज हो रहा है कैरियर सेंटर बस्तर छत्तीसगढ़ के माध्यम से। अब इसका वेन्यू देख लें, ये ब्लॉक वाइज है तो कौन-कौन से पंचायत में है, पंचायत अपना देख लें, ये यहाँ दिया हुआ है, तारीख वाइज कौन-कौन से हैं, आप यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जा सकते हैं। डेट वाइज यहाँ दिया हुआ है।
अब इसमें टाइमिंग है चार नवंबर दस बजे से ग्यारह नवंबर तीन पी एम तक। अब इसमें कौन कौन से VACANCY है, सिक्योरिटी गार्ड और सिक्योरिटी सुपरवाइजर्स के लिए VACANCY यहाँ पे रहने वाला है। बाकी आप वहाँ पे विजिट करेंगे तो आपको मिनिमम इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास है। इसके अलावा सैलरी डिटेल्स इसमें ठीक ठाक रहता है, आप इसमें चेक कर सकते हैं जाके, जो भी डिपेंडेंट हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट है ब्लॉक लेवल रोजगार मेरा मेला मध्य प्रदेश बरवानी में हो रहा है। ये पाँच नवंबर 2024 को ये हो रहा है, Organised by career centre Barwani Madhya Pradesh. इसका वेन्यू देख लें, ये इसका वेन्यू है, यहाँ पे ये होगा, ऑर्गेनाइज होगा। और इसका टाइमिंग क्या है वेन्यू को, इसलिए मैंने यहाँ पे ये हाईलाइट कर रहा हूँ, ये वाला है वेन्यू। अब इसका टाइमिंग क्या रहेगा, पाँच नवंबर ग्यारह ए एम से टू पी एम तक ये चलेगा। तो जो भी DEPENDENTS हैं वो जा सकते हैं। यहाँ पाँच कंपनीज आएंगी, टोटल हंड्रेड पोस्ट इसमें रहने वाले हैं, सौ पोस्ट हैं। तो जो भी इस डिस्ट्रिक्ट के हैं, केवल डिस्ट्रिक्ट वाले ही जाएं, दूर के इसमें ना आए, क्योंकि मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज कवर करता हूँ, हर डिस्ट्रिक्ट का, हर स्टेट का डिस्ट्रिक्ट वाइज में कवर करता हूँ। तो आप लोग परेशान ना हो, आराम से, क्योंकि ज़्यादा दूर से आएंगे आपको ऐसा कोई खाली कोई VACANCY नहीं मिलेगा तो फिर मैं आप कमेंट करेंगे कि मैं इतना दूर गया, फिर मेरे को कोई कुछ जॉब अपॉर्चुनिटी मिला भी नहीं। अपने डिस्ट्रिक्ट में रहेंगे तो आपको ज़्यादा मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आने जाने में भी। और दूसरा चीज़, अगर आप वो आपको सुइटेबल JOB नहीं भी मिला तो आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप ज़्यादा दूर नहीं गए हैं। इसलिए बोल रहा हूँ कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट में ही करें। आप इस चैनल को फॉलो करते रहें, हर डिस्ट्रिक्ट वाइज में कवर करता हूँ। एक सर्विसमैन के लिए भी कोशिश करता हूँ अपने डिस्ट्रिक्ट में ही मिल जाए या एटलीस्ट अपने स्टेट में ही मिल जाए। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट था। बाकी RESETTLEMENT कोर्स के लिए ये जो इंपॉर्टेंट है, अगर आप करना चाह रहे हैं RESETTLEMENT, तो उसका एक वीडियो मैं बनाया हुआ हूँ RESETTLEMENT कोर्सेज के लिए। एक सर्विसमैन हो या रिटायरिंग soldiers हो, एक ब्रीफ डिस्कशन मैं बनाया हुआ हूँ, उसका ब्रीफ पूरा एक वीडियो, डेडिकेटेड वीडियो है RESETTLEMENT कोर्स के ऊपर। एक सर्विसमैन है वो भी, हालांकि एक सर्विसमैन का मैं देखता हूँ कि एक सर्विसमैन ज़्यादा चॉइस नहीं करते हैं RESETTLEMENT कोर्सेज के लिए। अब क्या कारण क्या है, मजबूरियाँ हो सकती हैं उनके साथ या उनका इंटरेस्ट नहीं हो पाएगा उतना, तो ये चीज़ है। तो एक सर्विसमैन भी RESETTLEMENT कोर्सेज कर सकते हैं, एक बार मौका मिलता है लाइफ में, तो ये एक आप कर सकते हैं और उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, हैप्पी दिवाली, जय हिंद, जय भारत।